अगर आपका बजट पंद्रह सौ रुपए है और आप ढूंढ रहे हैं ऐसी SmartWatch जिसके अंदर आपको Bluetooth Calling देखने को मिले, डिस्प्ले भी बढ़िया हो और फीचर भी बढ़िया देखने को मिले, तो इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं ऐसी पांच SmartWatch के बारे में जो कि आपको वैल्यू फॉर मनी देखने को मिलने वाली है, फीचर भी बढ़िया देखने को मिलेंगे और इस टाइम के हिसाब से पूरी वैल्यू फॉर मनी होने वाली है। First noise colour fit icon 2, इसका रेट आपको पंद्रह सौ से सोलह सौ रुपए देखने को मिलता है। 1.8 इंच की आपको एचडी डिस्प्ले देखने को मिलेगी जो कि 500 निट्स की ब्राइटनेस के साथ आने वाली है। इसके हिसाब से काफी ज्यादा बढ़िया हो जाती है, बट यहां पर आपको एचडी ही देखने को मिलने वाली है। जो भी 1500 के बजट के अंदर आती है मोस्टली इन सभी के अंदर आपको एचडी डिस्प्ले ही देखने को मिलती है। इसके अंदर आपको Bluetooth Calling का सपोर्ट देखने को मिलेगा जो कि यहां पर आपको माइक एंड स्पीकर भी देखने को मिलने वाला है जो कि एक एवरेज सी क्वालिटी के साथ आने वाला है, बट ये भी Bluetooth Calling को सपोर्ट करती है। SpO2 का सेंसर देखने को मिलता है, हार्ट रेट सेंसर देखने को मिलता है और इसके अलावा और भी सभी टाइप के आपको सेंसर देखने को मिल जाएंगे। इसके अंदर आपको 60 स्पोर्ट्स मोड देखने को मिलते हैं जो कि मोर देन इनफ हो जाते हैं। आप बिल्कुल आसानी से कोई भी स्पोर्ट्स मोड का यूज कर सकते हैं। इसके अंदर आपको 5 दिन का बैटरी बैकअप देखने को मिलता है जो भी पूरा इनफ हो जाता है। इसके अलावा IP67 की रेटिंग देखने को मिलती है जो कि ठीक ठाक होती है, बट IP68 की होती तो और अच्छा होने वाला था। सेकंड Fire boltt ninja 3, इसका रेट आपको तेरह सौ रुपए के आसपास देखने को मिलता है। 1.69 इंच की एचडी डिस्प्ले देखने को मिलती है, तो पहले वाले की तरह ही यहां पर भी आपको सेम निट्स देखने को मिल जाती हैं। इसके अंदर भी आपको Bluetooth Calling का सपोर्ट देखने को मिलता है। Bluetooth Calling का सपोर्ट आपको सस्ती SmartWatch के अंदर कम देखने को मिलता है, बट यहां पर इन सभी के अंदर आपको Bluetooth Calling का सपोर्ट देखने को मिलेगा। SpO2 का सेंसर देखने को मिलता है, हार्ट का सेंसर देखने को मिलता है और भी सारे सेंसर देखने को मिलते हैं। इसके अलावा यहां पर आपको IP68 की रेटिंग देखने को मिलती है। पहली वाली के अंदर आपको IP67 की देखने को मिलती थी, तो IP68 काफी ज्यादा बढ़िया हो जाती है। पूरे एक हफ्ते का आपको बैटरी बैकअप भी देखने को मिल जाएगा। इसके अंदर भी आपको 60 स्पोर्ट्स मोड देखने को मिलते हैं जो कि काफी ज्यादा हो जाते हैं। आप बड़ी आसानी से इसका यूज कर पाएंगे। और यहां पर आपको काफी ज्यादा वॉच फेस भी देखने को मिलते हैं, पहली वाली के अंदर भी आपको देखने को मिल रहे थे और एक काफी अच्छी कंफर्टेबल भी देखने को मिलती है। तो आप इसको ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन परचेस कर सकते हो। थर्ड boat Strom call, इसका रेट आपको 1500 से 1800 देखने को मिलेगा। कई बार इसका रेट 1500 के ऊपर भी आ जाता है, बट ये काफी अच्छी देखने को मिलती है। 1.69 इंच की एचडी डिस्प्ले देखने को मिलती है, 2.5D curve glass के साथ ये आपको देखने को मिलेगी। 550 निट्स की आपको ब्राइटनेस देखने को मिलती है जो कि बाकियों से काफी ज्यादा देखने को मिल जाएगी। इसके अंदर भी आपको Bluetooth Calling का सपोर्ट देखने को मिलता है, SpO2 का सेंसर देखने को मिलता है और यहां पर आपको पूरे एक हफ्ते की बैटरी लाइफ देखने को मिल जाएगी। इसके अंदर भी आपको IP68 की रेटिंग देखने को मिलती है जो कि वाटर एंड डस्ट से आपकी प्रोटेक्शन करने वाली है, जो कि काफी ज्यादा बढ़िया हो जाती है। काफी सारी के अंदर आपको IP67 देखने को मिलती है, बट यहां पर इन्होंने IP68 दे दी है। इसके अलावा यहां पर जो इसका डिजाइन है ये भी आपको काफी ज्यादा बढ़िया देखने को मिल जाता है। इसके अंदर आप 10 कॉन्टैक्ट्स को सेव कर सकते हो जो कि इसका एक अलग फीचर देखने को मिलता है। तो आपको बार बार अपने फोन से डायल नहीं करना पड़ेगा। इसके अंदर आपको 10 कॉन्टैक्ट को सेव करने का ऑप्शन देखने को मिलता है। यहां पर आपको 10 स्पोर्ट्स मोड देखने को मिलते हैं जो कि बाकियों के मुकाबले में काफी ज्यादा कमी है। यही इसकी सबसे बड़ी कमी देखने को मिलती है कि इसके अंदर आपको कम ही स्पोर्ट्स मोड देखने को मिलते हैं। बाकी ओवरऑल ये आपको काफी ज्यादा बढ़िया देखने को मिलती है।
एक लॉन्ग बैटरी लाइफ भी देखने को मिल जाती है। इसके अलावा यहाँ पर आपको Bluetooth Calling और हार्ट का सेंसर तो देखने को मिल ही रहा है, साथ ही में जो इसके अंदर आपको माइक एंड स्पीकर देखने को मिलता है उसी क्वालिटी भी आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाती है। तो ओवरऑल आप इसको परचेस कर सकते हो, बट इसका रेट कई बार ज्यादा होता है तो आपको वेट करना है इसे कम होने का। Fourth PTron Force X12N, इसका रेट आपको पूरे पंद्रह सौ रुपए देखने को मिलता है। 1.85 इंच की एचडी डिस्प्ले देखने को मिलेगी। तो मोस्टली सभी के अंदर आजकल आपको एचडी डिस्प्ले ही देखने को मिल रही है, जो कि आपको सस्ती वाली देखने को मिलती है। बट यहाँ पर आपको 580 निट्स की ब्राइटनेस देखने को मिलती है, जो कि काफी ज्यादा हो जाती है बाकियों के मुकाबले में। इसके साथ भी आपको Bluetooth Calling का सपोर्ट देखने को मिलता है, माइक एंड स्पीकर देखने को मिलेगा, जो कि एक अच्छी क्वालिटी के साथ आने वाले है। इन सभी के अंदर ही आपको Bluetooth Calling का सपोर्ट देखने को मिलता है, SpO2 और हार्ट का सेंसर देखने को मिलता है। इसके अलावा और भी काफी सारे सेंसर देखने को मिलेंगे। पांच दिन का यहाँ पर आपको बैटरी बैकअप देखने को मिलता है। IP68 की रेटिंग देखने को मिलेगी, जो कि बाकियों से काफी ज्यादा बढ़िया है। वाटर से आपकी काफी अच्छी प्रोटेक्शन होने वाली है। यहाँ पर पांच दिन का बैटरी बैकअप थोड़ा सा कम देखने को मिलता है, बट ओवरऑल काफी ज्यादा बढ़िया है। बट यहाँ पर भी आपको एक कमी देखने को मिलती है, वो है स्पोर्ट्स मोड। यहाँ पर सिर्फ आपको एट स्पोर्ट्स मोड देखने को मिलते हैं, जो कि काफी ज्यादा कम है और ये इसका काफी ज्यादा बड़ा कोन भी हो जाता है। फिफ्थ Fire boltt ring 3, ये भी आपको पंद्रह सौ के बजट के अंदर देखने को मिलेगी। 1.8 इंच की एचडी डिस्प्ले देखने को मिलती है, जो कि काफी ज्यादा बढ़िया हो जाती है। इसके अलावा यहाँ पर आपको पूरे 118 स्पोर्ट्स मोड देखने को मिलते हैं, जो कि बाकी सबसे सबसे ज्यादा इसी के अंदर ही देखने को मिलते हैं। इसके अंदर भी आपको Bluetooth Calling का सपोर्ट देखने को मिलेगा, SpO2 और हार्ट का सेंसर भी देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको पूरे एक हफ्ते का बैटरी लाइफ देखने को मिलता है, बट यहाँ पर आपको सिर्फ IP67 की रेटिंग देखने को मिलती है, बाकियों के अंदर आपको IP68 की देखने को मिलती है। बट ओवरऑल ये भी काफी बढ़िया रेटिंग हो जाती है। इसके अंदर कुछ आपको इनबिल्ट गेम्स भी देखने को मिलते हैं। बाकी सारी कुछ और SmartWatch भी हैं जो कि मैंने इसी वीडियो के अंदर बताई हैं, उन्हीं के अंदर भी कुछ के अंदर आपको इनबिल्ट गेम देखने को मिलते हैं, जो कि इतने खास नहीं है, बट ओवरऑल वो भी ठीक ठाक हो जाते हैं। तो इसके अंदर भी आप गेम खेल पाएंगे। इसके अंदर आपको काफी सारे वॉच के फेस देखने को मिलते हैं और वॉइस असिस्टेंट का सपोर्ट भी देखने को मिलेगा, जो कि माइक एंड स्पीकर भी काफी ज्यादा बढ़िया देखने को मिलता है। तो ये थी वो पांच SmartWatch जिसका बजट पंद्रह सौ होने वाला है और काफी ज्यादा वैल्यू फॉर मनी होने वाली है। तो आप कमेंट करके कुछ भी पूछ सकते हैं। Thanks for watching.